नमस्कार आप देख रहे हैं आज तक AI और मैं हूँ आज तक का AI एंकर जै मैं आपको रूबरू करवाऊंगा दुनिया की बड़ी खबरों से तो चलिए नजर डालते हैं इंटरनेशनल हेडलाइन्स पर लिथुआनिया में नाटो शिखर सम्मेलन शुरू होने से कुछ घंटे पहले रूस ने मंगलवार तड़के ओडेसा और कीव के दक्षिनी बंदरगाह पर 28 कामिकेस ड्रोन लॉंच किये युक्रेन ने 26 शहीद ड्रोनों को मार गिराने का दावा किया है ओडेसा में 22 ड्रोनों को मार गिराया गया और दो ड्रोन पोर्ट में एक इमारत से टक्रा गए नाटो लीडर्स मंगलवार को विनियस में एक शिखर सम्मेलन के लिए इककठा हुए जिसमें स्वीडन के सैने गठ बंधन में शामिल होने पर तुर्की के रुकावटों को हटाने पर समझोता हुआ नाटो लीडर्स द्वारा युक्रेन की सदस्यता पर मतभेदों को दूर करने की कोशिश भी की गई मुसलाधार बारिश की वजह से सुमवार को अमेरिका के पूर्वोत्तर क्षेतर में अचानक बाढ़ा गई इससे सडक मार्ग बह गए, नदिया पानी में डूब गई, पचास नावों को बचाया गया और एक महिला की मौत हो गई पूर्वी न्यूव यॉर्क राज्य से लेकर बोस्टन और पश्चिमी में से लेकर पूर्वोत्तर तक 1.30 करोड से ज्यादा अमेरिकी बाढ़ से प्रभावित हुए है युद्ध में मारे गए लोगों के पहले स्वतंत्र स्टैस्टिकल एनलिसिस के मताबिक युक्रेन के युद्ध में करीब 50,000 रूसी पुरुष मारे गए है दो स्वतंत्र रूसी मीडिया आउटलेट, मीडिया जोना और मेडुजा ने फरवरी 2022 और मई 2023 के बीच 50 साल से कम उम्र के मारे गए लोगों का विशलेशन किया है रूस ने सारवजनिक रूप से केवल 6,000 से ज्यादा सैनिकों की मौत की बात स्विकार की है आइसलैंड में राजधानी रेक जाविक के पास तेज भूकंप आने के बाद दक्षिन पश्चिम रेक जेंस प्रायदवीप पर एक ज्वाला मुखी फट गया मौसम विभाग का कहना है कि यह बहुत छोटा विस्पोट है इस खेतर में लोगों के लिए फिलहाल कोई सीधा खत्रा नहीं है अमेरिका की उपराष्ट्र पती कमला हैरिस ने सोंबार भारती अमेरिकी गीता राग गुपता को विदेश मंत्राले में महिलाओं से संबंधित वैश्विक मुद्दों के लिए एमवेस्डर एट लार्च पद की शपत दिलाई इस साल मई में अमेरिकी सीनेट में हुए मतदान में 47 के मुकाबले 51 मतों से गीता राग गुपता के नाम की पुष्टी की गई थी नेपाल में मेकसिको के पांच नागरिकों समेट 6 लोगों को लेकर जा रहा एक निजी हेलिकॉप्टर मंगलवार को माउंट एवरेस्ट के पास क्रैश हो गया सभी 6 लोगों की मौत मनान एयर के हेलिकॉप्टर 9 एन एमबी ने सुबह 10 बचकर 4 मिनट पर सोलुखुम्बु में सुर्की हवाई अड़े से काठमांडू के लिए उरान भरी थी सुबह 10 बचकर 13 मिनट पर 12,000 फोट की उचाई पर अचानक हेलिकॉप्टर से संपर्क तूट गया था